Hello parents, welcome to my channel mom com Jyoti Singh. आज बात करते हैं एक खास टॉपिक पर कि कैसे आप अपने बच्चे को गोरा और ग्लोइंग स्किन कर सकते हैं, या फिर उसको कह लीजिए कि कैसे निखार सकते हैं, क्योंकि हर माँ का सपना होता है कि उसका बेबी सुंदर और गोरा हो। दोस्तों, आपने देखा ही होगा कि जब बच्चे का जन्म होता है तो बच्चे का रंग बहुत ज़्यादा साफ होता है, लेकिन कुछ समय के बाद धीरे-धीरे डस्ट और पोल्यूशन की वजह से बच्चे के रंग में परिवर्तन आने लगता है, जिसकी वजह से बच्चे सांवले दिखने लगते हैं। वैसे तो कहा जाता है कि बच्चे की रंगत उसके माँ-बाप पर डिपेंड करती है, लेकिन कुछ बाहरी कारक जैसे कि केमिकल युक्त स्किन केयर प्रोडक्शन के इस्तेमाल, स्किन एलर्जी, बाहरी वातावरण के संपर्क में आने पर भी बच्चों का कलर डाउन होने लगता है। इसलिए आपको अपने बच्चों की नाजुक त्वचा की खास तौर पे शुरुआती कुछ सालों में खास देखभाल करनी चाहिए। तो अब मैं आपको कुछ ऐसे ही घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ जिनकी मदद से नेचुरली शिशु की स्किन टोन को बेहतर किया जा सकता है। ये कुछ घरेलू टिप्स हैं जो आपके बेबी को साफ और सुंदर बना सकते हैं। सबसे अच्छी बात ये है कि इसमें आपको कहीं भी मार्केट चाहे बाहर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सब सामान आपको अपने ही किचन और अपने ही घर में आसानी से मिल जाएंगे, क्योंकि कभी भी बच्चे पर बाहर दुकान पर मिलने वाले केमिकल युक्त साबुन का इस्तेमाल न करें। यह बहुत ही कठोर होते हैं और त्वचा को ड्राई कर सकते हैं। इसके बदले आप अपने घर में बने उपटन या बॉडी पैक में बच्चे को नहला सकती हैं। इसके लिए आप हल्दी, कच्चा दूध, बेसन, इन तीनों को अच्छे से मिलाने के बाद एक मुलायम पेस्ट तैयार कर लें। अब पेस्ट को बेबी के त्वचा पर लगाएं और लगाने के बाद हल्के हाथ से छोटे बच्चे की त्वचा पर मसाज करें। इस पेस्ट को बच्चे की त्वचा पर हफ्ते में एक या दो बार ज़रूर लगाएं। इससे उनके शरीर में रक्त परिसंचरण बढ़ेगा और छोटे-छोटे बाल भी साफ होंगे। यह स्क्रब आपके बच्चे की रंगत में भी सुधार करेगा। इसके अलावा भी आप अपने बच्चे को गोरा करने के लिए गर्म तेल से मालिश कर सकती हैं। शिशु को गोरा करने के लिए जैतून का तेल या बादाम का तेल से मसाज बहुत ही बेहतरीन माना जाता है। छोटे बच्चे को तेल से मसाज करने से उनकी त्वचा पोषित और मुलायम रहती है। बच्चे की तेल की मालिश कैसे करें, चलिए बताती हूँ। तेल को पहले हल्का गर्म कर लें। तेल गर्म करने के बाद पहले तेल को छूकर देख लें, कहीं वह नवजात शिशु के लिए अधिक गर्म तो नहीं है। अब तेल को उंगलियों पर लें और बच्चे की त्वचा पर लगाएं। लगाने के बाद हल्के से मसाज करें।
यह तेल बच्चे की त्वचा में गहराई तक जाते हैं और उनकी रंगत में सुधार करते हैं। नारियल तेल भी बच्चे की बॉडी मसाज करने के लिए बहुत बेहतरीन तेल है। इस तेल के उपयोग से भी आप अपने बच्चे का कलर साफ और सुंदर कर सकती हैं। इसके अलावा शिशुओं की स्किन की रंगत को साफ करने के लिए कच्चे दूध और हल्दी से उनकी स्किन की सफाई करें। इससे भी बच्चे का रंग साफ होता है। छोटे बच्चे को गोरा करने के लिए सौम्य बॉडी पैक का भी आप इस्तेमाल कर सकती हैं। बॉडी मास्क बेबी की स्किन health को सुधारने के लिए बहुत ही बेहतरीन होता है और यह बच्चे को संक्रमण से भी बचा कर रखता है। आप बॉडी पैक बनाने के लिए चंदन, हल्दी और केसर का इस्तेमाल कर सकती हैं। इसको बनाने के लिए आपको एक बड़ी चम्मच हल्दी, एक बड़ी चम्मच चंदन और एक बड़ी चम्मच केसर की ज़रूरत होगी। अब आप इन तीनों मिश्रण को दो बड़े चम्मच दूध के साथ मिलाकर लें। मिलाने के बाद एक मुलायम पेस्ट तैयार कर लें। अब इस पेस्ट को बच्चे की त्वचा पर लगाएँ। लगाने के बाद पेस्ट को पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही लगा छोड़ दें। फिर धीरे धीरे स्क्रब करके आप इस पेस्ट को छुड़ाएँ। फिर हल्का गुनगुने पानी से उन्हें धो लें। उसके बाद आप अपने बच्चे में बदलाव खुद देख सकती हैं कि पहले की अपेक्षा बच्चा गोरा और साफ नज़र आने लगता है। आप कोशिश ये करें कि बच्चे को कभी भी त्वचा पर किसी भी प्रकार का केमिकल युक्त उत्पाद न लगाएँ। इससे बच्चा की रंगत और उनकी सॉफ्टनेस ख़त्म होने लगती है। सूरज की किरणें ऊर्जा की बहुत ही अच्छे स्रोत माने जाते हैं। अपने बच्चे को सुबह की धूप में ज़रूर लेकर जाएँ। धूप में ले जाने से आपके बच्चे को सही मात्रा में विटामिन डी प्राप्त होगा, जिसकी मदद से उनकी त्वचा को बीमारी व संक्रमण से बचाने में मदद मिलेगी। लेकिन ध्यान रहे कि बच्चे को एकदम कड़क धूप में न लेकर जाएँ, इससे उनकी त्वचा सांवली हो सकती है। बच्चे को सनबाथ कराने के कुछ घंटे बाद गुनगुने पानी से ज़रूर नहलाएँ। शायद आप जान के हैरान होंगे कि हम केवल पानी से भी अपने बच्चे का रंग साफ कर सकते हैं। नवजात शिशु का रंग गोरा करने के लिए उसे ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएँ। इस बात का ध्यान रखें कि आपका बच्चा लंबे समय तक प्यासा न रहे, उसे समय समय पर पानी ज़रूर पिलाते रहें। इससे उनके शरीर से विषाक्त पदार्थ आसानी से निकलते रहेंगे। अगर आप जानना चाहती हैं कि बच्चे को दिन में कितनी मात्रा में और कितनी बार पानी पिलाना चाहिए तो अपने डॉक्टर से एक बार ज़रूर सलाह लें। बच्चा अगर हाइड्रेट रहेगा तो उसकी त्वचा गोरी भी होगी।
ये थे कुछ टिप्स आपके लिए जो आपके बच्चे को गोरा और सुंदर बनाने में आपकी मदद कर सकता है। तो I hope कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो आपको थोड़ा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी क्लिक कर लें ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं नए वीडियो और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।